Zrumbesh.
आज मंगल जनवरी की 26 साल 2021 है। आप सुन रहे हैं Radio Zrumbesh Urdu. पाकिस्तानी फौज ने गुज़िश्ता रात डॉक्टर माहरंग Baloch को केच से ज़िला बदर कर दिया। नईती लड़कियों के काफिले को 30 के करीब बंदूक बरदार गाड़ियों ने घेरे में ले लिया। गुज़िश्ता रोज़ शाम ढले ये खबर गर्दिश कर रही थी कि पुलिस को Baloch यकजहती कमेटी की रहनुमा बानुक माहरंग को ज़िला बदर करने की हिदायत दी गई है, लेकिन मुसलसल राब्ता करने के बावजूद इस खबर की तस्दीक नहीं हो सकी। ताहम अभी डॉक्टर माहरंग खुद इस खबर की तस्दीक कर चुकी हैं कि उन्हें डिप्टी कमिश्नर तुम्प की सरबराही में पुलिस ने अपने इसार में लेकर जबरी तौर पर उस वक्त इलाके से निकालने की कोशिश की जब वो Banuk Karima की नमाज जनाजा में शिरकत के बाद वापस लौट रही थी। उन्होंने बताया कि बाद में गिन्ना के मकाम पर पाकिस्तानी फौज की तीस के करीब गाड़ियों ने हमारे काफिले का घेराव किया और हमें वाज़ेह तौर पर कहा कि हमें तुरबत शहर में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और हमें फौजी इसार में केच के हदूद से निकाल दिया जाएगा। कबल अज़ीम Baloch यकजहती कमेटी की एक रहनुमा ने Radio Zrumbesh को बताया था कि डॉक्टर माहरंग का काफिला वापस आ रहा है और उनका तुरबत में क़याम का कोई इरादा नहीं। जो कारकुनान कराची के हैं वो कराची वापस आएंगी और शाल के रहने वाले शाल चली जाएंगी। इन्हें इस बात का कोई शक नहीं था कि उन्हें इसके बावजूद किसी जबर का सामना करना पड़ेगा, इसलिए हमारी तरफ से बार बार मालूमात लेने के बावजूद बी वाई सी के रहनुमाओं ने इस बाबत इनकार किया। लेकिन बाद जब गिन्ना के मकाम पर पाकिस्तानी फौज की लश्कर ने डॉक्टर माहरंग के कारवान का घेराव किया तो इस बात की तस्दीक की गई। बाद में बताया गया कि उन्हें फौजी गाड़ियों के इसार में तुरबत बदर किया जा रहा है। डॉक्टर माहरंग का काफिला कल रात केच के हदूद में दाखिल हुआ था। कल रात तुरबत में कयाम के बाद काफिला फौजी रुकावटों को उबूर करता हुआ कच्चे रास्तों से रोदबुन के मकाम पर पहुंचा, जहां उन्हें रोक दिया गया और उन्होंने वहां अपनी गाड़ियां छोड़ दी और पैदल तुम्प की तरफ निकल गईं। तुम्प में उन्होंने जनाजे में शिरकत की, लेकिन उस वक्त Banuk Karima को दफन किया जा चुका था। डॉक्टर माहरंग और उनकी अमरा दीदार नहीं कर सकीं। बताया जा रहा है कि डॉक्टर माहरंग के काफिले में तीस की करीब लड़कियां हैं, जिन्हें पाकिस्तानी फौज ने मुकम्मल घेरे में लेकर जिला बदर कर दिया और दूसरे लोगों को उनकी गाड़ियों के करीब जाने की इजाज़त नहीं दी गई।
पुलिस में मौजूद एक अफसर ने अपना नाम ज़ाहिर न करने की शर्त पर बताया है कि कल Baloch यकजहती कमेटी की तरफ से मॉडल टाउन तुरबत में गायबाना नमाज जनाजा का ऐलान किया गया है, जहां बड़ी तादाद में लोगों की शिरकत मुतवक्का है, जिन्हें तुम्प में नमाज जनाजा में शिरकत से रोका गया था। फौजी हुक्काम को खदशा था कि डॉक्टर माहरंग तुरबत में इस गायबाना नमाज जनाजा में शिरकत करेंगे और वहां लोगों से खिताब करेंगे। इस खौफ की वजह से उन्हें जबरी ज़िला बदर किया जा रहा है। जिस वक्त हम ये खबर रिकॉर्ड कर रहे थे, हमें ये इतला मिली कि तलार के बाद डॉक्टर माहरंग Baloch के काफिले को पाकिस्तानी फ़ौज ने छोड़ दिया और उनका घेराव ख़त्म किया और उन्हें आज़ादाना तौर पर अपनी मंजिल की तरफ जाने की इजाज़त दी गई। लेकिन अभी तक वो जिस गाड़ी में सवार हैं, ये गाड़ी पाकिस्तानी हुक्काम की तरफ से फराहम की गई है, जिसमें जबरन डॉक्टर माहरंग Baloch और उनकी साथियों को बिठाया गया है। ताहम अभी वो फ़ौज के इसार में नहीं हैं और अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहे हैं। ये आखिरी खबर थी और हम तवक्को कर रहे हैं कि इस वक्त जब हम ये खबर नशर कर रहे होंगे, डॉक्टर माहरंग Baloch और उनकी अमरा अपने अपने घरों में महफूज होंगी। अब मज़ीद खबरें पेश कर रही हैं सारिन Baloch.
Baloch National Movement के रहनुमा शहीद Banuk Karima Baloch को केच के गांव तुम्प में उनके आबाई कब्रिस्तान में सुपर्द गुलज़मीन किया गया। इस मौके पर तुम्प समेत केच भर में कर्फ्यू का समा रहा, जबकि मोबाइल नेटवर्क को भी मुअत्तल रखा गया। Karima Baloch के नमाज जनाजे में लोगों की कसीर तादाद ने शिरकत की। नमाज जनाजा में Baloch रहनुमा महरंग Baloch समेत दीगर ख़वातीन ने भी शिरकत की। ये तारीख में खैर बख्श मरी के बाद दूसरी मर्तबा है कि ख़वातीन ने किसी Baloch रहनुमा की नमाज जनाजा में शिरकत की। वाज़ेह रहे कि लोगों को Banuk Karima की नमाज जनाजा में शरीक होने से ताकत के ज़ोर पर रोका गया। तुरबत शहर की नाकाबंदी की गई और तुम्प के रास्तों पर बड़ी तादाद में फोर्सेस की नफरियाँ तैनात की गई हैं। ग्वादर से आने वाले काफिलों को तलार के मकाम पर रोका गया और कई काफिले तुम्प के हदूद में ही रोक कर वापस किए गए। इसके नतीजे में बहुत कम तादाद में लोग नमाज जनाजा में शरीक हो सके। सोशल मीडिया पर ऐसे कई वीडियोज़ वायरल हुई हैं जिनमें लोगों को तुम्प में दाखिल होने से रोका जा रहा है। तुम्प की मुकम्मल नाकाबंदी और शहीद Banuk Karima Baloch की नमाज जनाजा में अवाम को शिरकत से रोके जाने पर Balochistan भर में Banuk Karima Baloch की गायबाना नमाज जनाजों का सिलसिला शुरू हुआ है। इस सिलसिले में पीर के रोज़ Baloch यकजहती कमेटी की अपील पर डेरा मुराद जमाली, नसीराबाद, पंजगुर, खारान, पंजाब के शहरों मुल्तान और लाहौर में Banuk Karima Baloch की गायबाना नमाज जनाजा अदा कर दी गई।
Baloch यकजहती कमेटी की तरफ से आज 26 जनवरी को सुबह 11 बजे मॉडल टाउन तुरबत के ग्राउंड, ग्वादर के साहिली गांव सरबंदन में जीटी ग्राउंड में सुबह 11 बजे और शोहदा कब्रिस्तान न्यू कहान शाल में 12 बजे Banuk Karima Baloch की गायबाना नमाज जनाजा अदा की जाएगी। शहीद Karima Baloch के जसद खाकी की अदम हवालगी और Baloch कौम को उनकी दीदार से रोकने के ख़िलाफ़ Baloch यकजहती कमेटी की अपील पर केच और पंजगुर में शटर डाउन हड़ताल रही। Radio Zrumbesh को मिलने वाली इत्तलात के मुताबिक केच के मरकज़ी शहर तुरबत में मुकम्मल, जबकि आसपास के इलाकों में कहीं मुकम्मल और कहीं जुज़वी हड़ताल की गई। आठ साल कबल मस्तुंग से जबरी तौर पर लापता किए जाने वाले लेवीज़ एहलकार सईद अहमद के लवाहिकीन ने क्वेटा प्रेस क्लब के सामने एहतजाज शुरू किया है। इस मौके पर voice for Baloch missing persons के चेयरमैन नसरुल्लाह Baloch भी उनके हमरा थे। लापता सईद अहमद के लवाहिकीन का कहना है कि हमें मालूम नहीं वो कौन सी जुर्म है जिसकी सज़ा आठ साल से जायद अरसे के जबरी तौर पर लापता करना है। सईद अहमद पर अगर कोई इल्ज़ाम है तो उन्हें अदालत में पेश किया जाए। लापता सईद अहमद की हमशीरा का कहना था कि सईद अहमद को उनके एक कज़न के हमरा लापता किया गया। बाद कज़न को रिहा कर दिया गया, लेकिन सईद अहमद ताहाल लापता है। हमने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस और एहतजाज किया, लेकिन कोई हमारी आवाज़ नहीं सुन रही है। उनका मजीद कहना था कि भाई की गुमशुदगी से हमारे घर के तमाम अफराद अजियत में मुब्तला हैं, लिहाजा हमें इंसाफ दिया जाए। Balochistan में शाहराहों की खस्ता हाली और अदम सहूलियात के बिना पर हादसों का सिलसिला तवातर के साथ जारी है। Balochistan youth and civil society नामी तंजीम की जानिब से जारी करदा एक रिपोर्ट में रोड हादसात की तफसीलात जारी की गई है। रिपोर्ट के मुताबिक Balochistan में गुज़िश्ता साल दिसंबर साल दो हज़ार बीस में एक हज़ार एक सौ इक्यानवे हादसात रुनुमा हुए, जिनमें एक हज़ार छः सौ तेरह अफराद ज़ख्मी और एक सौ सोलह अमवात हुए। रिपोर्ट के मुताबिक इन हादसात में कुछ ज़ख्मी अभी तक मुख्तलिफ अस्पतालों में ज़ेर इलाज हैं और हुकूमत अदम दिलचस्पी की वजह से मरीज़ों की इलाज में मुश्किलात पेश आ रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर दुक्की अजीम काकड़ की हिदायत पर माइंस इंस्पेक्टर अब्दुल रशीद उस्मान खेल और लेवीज़ हुकाम की सरबराही में मुख्तलिफ छापामार टीमों ने कार्रवाई करते हुए मजीद चालीस कोयला काने हिफाजती इकदाम न करने पर सील कर दी हैं। सील की जाने वाली कोयला कानों में बीस कोयला काने नासर कोल में, दस नासर ब्रदर्स में, जबकि दस कोयला काने सरदार मीर उस्मान तरीन कोल माइंस में सील की गई हैं। मजमूई तौर पर अब तक सील की जाने वाली कोयला कानों की तादाद एक सौ चौदह हो गई है। माइंस इंस्पेक्टर अब्दुल रशीद उस्मान खेल के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर अजीम काकड़ के हुक्म पर कार्रवाइयाँ रोजाना की बुनियाद पर जारी रहेंगी ताकि इंसानी जानों की ज़िया को रोका जा सके।
मस्तुंग में किली तेरी और रोदेनी के अवाम ने गैस के पीआरएस सिस्टम की अदम बहाली के खिलाफ दोबारा आरसीडी शाहरा को बंद करने का ऐलान कर दिया है। वाज़ेह रहे, गुज़िश्ता साल तीस नवंबर को इलाका मकीनों ने गैस प्रेशर की कमी के खिलाफ एहतजाजन क्वेटा कराची शाहरा को ब्लॉक करके धरना दिया था, लेकिन इंतजामिया, कबायली और सियासी रहनुमाओं ने ख़वातीन के साथ तवील मुज़ाकरात और एक हफ्ते के अंदर अंदर किली तेरी किली रोदेनी के गैस प्रेशर को बहाल करने की यकीन दहानी के बाद अपना एहतजाज ख़त्म कर दी थी। मगर गैस हुकाम से मुज़ाकरात और मुलाकात के बावजूद गैस का मसला हल नहीं हुआ है, जिसमें टाल मटोल से काम ले रहे हैं। किली तीरी और किली रोदेनी के अवाम ने इस वादे खिलाफी के खिलाफ बुध के रोज़ सत्ताईस जनवरी को मरकजी शाहरा को एहतजाजन ब्लॉक करके धरने देने का ऐलान किया है।
आलमी खबरें सुनते हैं खलील वाडेला से।
बंदोबस्त Pakistan खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके अफगान तालिबान के एक बाअसर कमांडर मुल्ला अब्दुल समद उर्फ मुल्ला तोरजान को कत्ल कर दिया है। वाकया पेशावर के करीब एक कस्बे तरनाब के मुस्लिम सिटी एरिया में एक मस्जिद में फजर की नमाज के दौरान पेश आया, जहां एक मुसल्लह शख्स ने मुल्ला तौर पर फायरिंग की। वाक़े के बारे में सूबाई इंतजामिया ने कुछ नहीं कहा है, जबकि मकतूल के कत्ल की वजह और कातिल का अब तक पता नहीं चलाया जा सका है, ना ही अफगान तालिबान ने कोई रद्द अमल जाहिर किया है। बंदोबस्त Pakistan खैबर पख्तूनख्वा के इलाके शुमाली वजीरिस्तान में पाकिस्तानी फोर्सेज ने ऑपरेशन करके पांच शिद्दत पसंदों को कत्ल करने का दावा किया है। पाकिस्तानी फौज के शुबा ताल्लुकात आमा I S P R के मुताबिक फोर्सेज ने शुमाली वजीरिस्तान के इलाकों मीर अली और कैसूर में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन किए। इन ऑपरेशन में पांच शिद्दत पसंद मारे गए, जिनमें कमांडर सईद रहीम और सैफुल्ला नूर भी शामिल हैं। I S P R का कहना था कि सईद रहीम 2007 से अब तक रियासती फोर्सेस पर सत्रह हमलों में मुलव्वस रहा और वाना और मीर अली में दो खुदकुश मराकज़ का इंचार्ज भी था। Pakistan के ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर के दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद के नवाह में दो मुख्तलिफ ट्रैफिक हादसात में माँ बेटे समेत आठ अफराद हलाक और छह ज़ख्मी हो गए हैं। पाकिस्तानी ज़राए अबलाग ने पुलिस के हवाले से बताया कि दोनों हादसे पहाड़ी राब्ता सड़कों पे बर्फबारी और फिसलन के बायस पेश आए। पहला हादसा सुबह सात बजे पेश आया जब एक I S wagon फिसलन के बायस तोला के मकाम पर सड़क से दो सौ गज नीचे एक खेत में जा गिरी। दूसरा हादसा एक जीप को मोरी मोड़ नामी मकाम पर सुबह नौ बजे पेश आया।
पाकिस्तानी हुकूमत ने सोशल मीडिया रेगुलेट करने के कवायद पर नज़रसानी की हामी भर ली है। Pakistan के अटारनी जनरल खालिद जावेद खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह किया है कि पिटिशनर्स और मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स से मुशावरत के बाद नज़रसानी की जाएगी। इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए थे कि आर्टिकल 19 और 19 ए बुनियादी हुकूक से मुतल्लिक है। लगता है कि सोशल मीडिया रूल्स बनाते हुए स्टेक होल्डर से मुशावरत नहीं की गई। अटारनी जनरल खालिद जावेद खान ने अदालत को बताया कि पिटिशनर से मुशावरत की जाएगी। किसी प्लेटफॉर्म को बंद करना मसले का हल नहीं, कुछ मोहलत दी जाए। पीटीए और स्टेक होल्डर से मिलकर रूल्स पर नज़रसानी करेंगे। अफगान हुक्काम ने कहा है कि अमरीका और तालिबान के दरमियान अमन मुआहिदे के तहत रिहाई पाने वाले 600 जंगजुओं को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। अफगानिस्तान की कौमी सलामती के मुशीर हमदुल्ला मोहिब ने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा है कि रिहाई पाने वाले तालिबान जंगजू एक मरतबा फिर मैदान जंग में आ चुके हैं, जो हुकूमती फोर्सेज और आम शहरियों को निशाना बनाने के मंसूबे बना रहे हैं। इंडोनेशिया ने ईरान और पनामा के दो तेल बरदार जहाज़ों को जब्त कर लिया है। उन्होंने शुबा ज़ाहिर किया है कि इन दोनों आयल टैंकरों के जरिए गैर कानूनी तौर पर तेल मुंतकिल किया जा रहा था, जिन्हें इंडोनेशी पानियों से गुजारा जा रहा था। इंडोनेशिया की मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी के तर्जमान वेंसू परामादाता ने कहा है कि ईरान के एम टी आर्स और पनामा के परचम बरदार एम टी पराया टैंकर को सूबा मगरबी कलमंतान के पानियों में पकड़ा गया। उनका कहना था कि इन टैंकरों ने मुख्तलिफ किस्म की खिलाफ वर्जियों का इर्तिकाब किया है। इन पर उनके मुल्कों की कौमी परचम लहरा नहीं रहे थे। भारत और चीन के दरमियान सरहदी मामलात पर मुज़ाकरात के बावजूद चंद रोज़ कबल चीनी सरहद से मुल्हका भारतीय रियासत सिक्किम के इलाके नाकोला में दोनों मुल्कों की फौजों में फिर झड़पों की इत्तलात मिली हैं, जिनमें फौजियों के जख्मी होने के भी दावे किए जा रहे हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक 20 जनवरी को चीन के फौजियों ने भारतीय इलाके में दाखिल होने की कोशिश की, जिस पर दोनों मुल्कों के फौजों के दरमियान मामूली झड़प हुई, जिसके बाद सूरत हाल मामूल पर आ गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक इस तसादम के नतीजे में चीन के 20 और भारत के चार एहलकार जख्मी हुए हैं। ताहम फौज के बयान में इस सिलसिले में कोई वजाहत पेश नहीं की गई है। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि कोरोना वायरस की आलमी वबा से छुटकारा पूरी दुनिया को वबा से बचाव की वैक्सीन लगाने से ही मुमकिन हो सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक और आलमी भाईचारे के नुमाइंदे ओबोरा ओकाफोर का एक बयान में कहना था कि अगर दुनिया के कम तरक्की याफ्ता ममालिक में लोगों को वैक्सीन के जरिए महफूज नहीं किया गया तो वायरस तरक्की याफ्ता ममालिक में आसानी से मुंतकिल हो सकता है।
ओकापुर का कहना है कि दुनिया को इस वक्त एक मरबूत और मुनज़्ज़म तरीक़ाकार के तहत वैक्सीन की यकसां तकसीम की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि महज़ अमीर मुल्कों की आबादी को वैक्सीन के ज़रिए महफूज करना वायरस से जान छुड़ाने के लिए नाकाफ़ी होगा क्योंकि ये अपनी शक्ल बदलता रहता है। न्यू ऑक्सफैम ने इंकशाफ किया है कोरोना वायरस से माली तौर पर मुतासर होने वाले दुनिया के एक हज़ार अमीर तरीन लोग अपने नुकसानात का इज़ाला सिर्फ नौ माह में कर पाएंगे, जबकि दुनिया के गरीब तरीन लोगों को मआशी नुकसान पूरा करने में एक दिहाई लगेगी। ऑक्सफैम की तरफ वायरस की तफरीक नामी रिपोर्ट जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के इब्तिदाई रोज़ डेवोस एजेंडे में शाया होगी में बताया गया है कि कोरोना वायरस हर मुल्क में मआशी अदम मसावत में इजाफे का बायस बनेगा और ये एक सदी से मुरत्तब होने वाले रिकॉर्ड के मुताबिक पहली मर्तबा होगा।
खबरें ख़त्म हुई, सुनते रहें Radio Zrumbesh Urdu.